मेरे नाम आर्या है और मैं आग्रा से बिलॉंग करता हूं तो जो मैंने आज लिखा है एक जो लड़के लोग होते हैं जब गर से बाहर खमाने जाते हैं उसके उपर तो कुछ लाएना है अदूरा सा होकर मैं गर से निकला आया हूं चंद पैसे कमाने अपनों से दूर आया हूं गर बनाने की खातिर गर छोड़ कर आया हूं एक प्यारी से बेटी है मेरी जाने नहीं देगी इस तरसे उसे सोता हुआ छोड़ कर आया हूं रख कर अपने कलेजे पर पत्थर रोता हुआ घर से आया हूं हाँ चंद पैसे कमाने की खातिर घर छोड़ कर आया हूँ जिन्दी की बितानी है साथ जिसके आउंगा जरूर बस उसे ये दिलासा दे कर आया हूँ राहे तक ना तुईसी राह पर आउंगा जरूर ये बादा करके आया हूँ हाँ चंद पैसे कमाने की खातिर गर छोड़ कर आया हूँ गाउं की गलिया उन चौपालों को सूना करके आया हूँ बजबन बीतज जिन्यारों के साथ आज उनी का साथ छोड़ कर आया हूँ हाँ चंद पैसे कमाने की खातिर अपनों से दूर आया हूँ छे जोड़ी कपड़ों में से तीन जोड़ी कपड़े लेकर आया हूं अपने ही घर को परदेश बना कर आया हूं अपनी बीमार मा को बुड़े बाप के बरों से छोड़ कर आया हूं जिनकी आखों का तारा था मैं आज उन्हें तूटी शत चांतारों के बीच छोड़ कर आय कर आए हूं हाँ चन्दपैसे कमाने की खाते गर छोड़कर आया हूं मापी दुआ बाप की इम्यीद्य साथ लाया हूं कर compensation क्यों लाओं मेतुलिअ मुझे बच्पन एक गड़ी मैं भी उनको दिलाओं ये सोज कर आया हूँ आऊंगा घर जल्दी वापस बस थोड़ा सा वक्त मांग कर लाया हूँ घर के अंदेरों को रोसन करने आया हूँ लाओंगे तिरे लिक माते का टीका बीबी को ये वादा करके आया हूँ चंद पैसे कमाने की खातिर गर छोड़ कर आया हूँ बीवी के हाथ के रोटी मां के हाथ का चार लाया हूँ बीवी के हाथ के रोटी मां के हाथ का चार रासे मैं खाऊंगा ये सोच कर आया हूँ गर बनाने की खातिर गर को छोड़ कर आया हूँ हाँ चंद पैसे कमाने के खातिर अपनों से दूर आया हूं मेरे जाने की गड़ी करीब आ रही है सूरज जाने वाली टेंट प्रेट्वर मंबद दो पर आ रही है कुछ ऐसी आवास सुनाई दे रही है मेरे दिल की धड़कन बढ़तीज आ रही है घर वालों की कुछ याद य प्रेट्वर जोरों से भागा हूं शूट नजाय टैनिस्टर से गर की यादों को पीछे चोड़ाया हूं हाँ चंद बैसे कमाने की खातिर गर छोड़कर आया हूं प्रेंट चलतीज आ रही है मेरे गाउं मेरे सहर को पीछे दखेलती जा रही है मुझे घर वालों की क्रात निवाना ता जिसका आज उसे अक्यला छोड़कर आया हूं है हाँ चंद पैसे कमाने की खातिर घर छोड़कर आया हूं वह पगली कैसे खुद को समालेगी बापा कहां गये कैसे बात को टालेगी और पापा की लाडू है ना वह रोख जान निकालेगी मैं भी अपने जिगरिक को टुकुड़े को गर पर छोड़ कर आया हूं रखे कले जे पर पत्तर रोता हुआ गर से आया हूं हाँ चन्द पैसे कमाने के खाते घर छोड़ कर आया हूं ये चलती ट्रेन की हवाएं मुझे कुछ यो सता रही हैं आखे नम है आजो को सुखा रही हो दिला सा दू तो कैसे दू खुद को आखे बंद करते ही तस्वीर सामने आ रही हैं मेरी बेटी पापा पापा केकर बुलाया करती थी मा की गोद में बड़ सुकून की निद आया करती थी और बीबी की वो नौक चौक बाई लड़ाई ये बड़ा हसाया करती थी पापा से मैं डरता था फिर भी काम सारे करता था बचा ले गे माइस्टर से मा के आचल में छुप जाया करता था ट्रेंड के तेज हमाएं मा के अचल को उड़ाती जा रही है मेरी बेटी ने आवाज दी कुछ ऐसा अभरम हुआ मुझको और मेरे बाजू में बैटी एक बच्ची अपने पापा को पापा पापा कहकर बोला रही है परदेश में कौन मेरा होगा कैसे मेरे पाऊँगा चंद पैसे कमाने की खातिर खाली पेट कहीं सड़क किनारे सो जाऊँगा मेरे सीने पर सरक कर सोती थी वो अब उसे कैसे नीद आएगी तारे गिंते गिंते उसकी रात गुजर जाएगी और होगा सवेरा थो उसे खत लिक बतलाओंगा पौँचके खहरिया से ये मैं उसको समझाओंगा एक माँ होती है जो बेटे के सकल देख उसका हाल जान लेती है और एक बीवी होती है जो प्रीपती की बातों से उसके जज़बा समझ लेती है तो इसी के उपर लेखा है माँ पूचेगी सब खत में हाल मेरा ठीक जूट बोल आँकों से आशू छलकाओंगा समझ लेगी मेरी बीवी उन गेले पन्नों से जो बात मैं ना खत में लिख पाऊंगा सच तो यह है मैं चुपा भी लो खुझ से मगर उनसे कैसे चुपा पाऊंगा मा लिखेगी खत में बेटा गर जल्दी बापा साजा तेरे पापा बहुत घुसे में साम को जब तु देर से गर आता था तो बचा लेती थी में अब तो तुझे बरसो बीत गए अब कैसे बचा पाऊंगी और कैसे रहते हैं वो तेरे बिन तेरी आँकों से आसू छलकेंग अगर मैं उनका हाल सुनाओंगी एक वादा लिखत में मैं भी डाकी से कद्विजबाऊंगा बहुत हो गया परदेश में रहना अब मैं भी गर वापस आऊंगा बीबू को लिखूंगा मौटी मत होना तुझे मैं फिर से गोद में उठाऊंगा जब तो पोचेगे को कंदे पर उठाऊंगा पापा को गड़ी पेना उनके हाथ में उनको वक्त वापस लोटाऊंगा और जब वीबी आएगी पास मेरे तो उसको नई साड़ी दे उसके आचल से लिपट जाऊंगा पेट वर खाना खाके वीबी के हाथ का मा की गोद में कर फिर से सुकून से स कर दो पाउंगा